निक वॉकर कहते हैं कि मैं ओलंपिया से बेटर आया था, मैं तो सबसे श्रेडेड आया था। तो मिरेकल बियर मतलब URS kalecinski कहते हैं कि मैं तो पाँच दिन पहले हॉस्पिटल में एडमिट था। उसके बाद Diogo कहते हैं कि जो प्लेस हमें चाहिए था वो प्लेस हमें मिला नहीं। और उसके बाद andrew Jack कहते हैं कितने कम टाइम में मैंने इंप्रूवमेंट करी है। तो दोस्तों ये reaction वीडियो लाने का पर्पस एक ही है कि आपको अलग अलग bodybuilders का अलग अलग माइंडसेट समझे। ऑब्वियसली किसी से क्या सीखना ये आप लोगों पे डिपेंड करता है, because मैं तो कभी नहीं कहता कि मुझे सब्सक्राइब करो, because मैं ऑलवेज क्वालिटी पे फोकस कर रहा हूँ। अगर मेरे कंटेंट्स क्वालिटी वाले रहेंगे, उससे कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है, देन डेफिनेटली एक दिन आप मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करोगे। सबसे पहले तो मैं URS kalecinski का अपडेट देख के शॉक हो गया था, बिकॉज पाँच दिन पहले ये बंदा हॉस्पिटल में एडमिट था और पाँच दिन बाद ये स्टेज पे डांसिंग पोजेस करता है। और दोस्तों पर्सनली मुझे उनकी फिजिक उतनी अच्छी नहीं लगी जितनी उन्होंने ओलंपिया में कैरी करी थी, उतनी अट्रैक्टिव नहीं लगी, उतनी पील्ड नहीं लगी। बट दोस्तों पाँच दिन एडमिट होने के बाद बॉडी उतनी अच्छे से प्रोटोकॉल्स को रिस्पॉन्ड नहीं करती, बट फिर भी उन्होंने सेकंड पोजीशन ग्रैब करी है और ये बहुत ही अच्छी बात है। और वो यंग bodybuilders को मैसेज भी देते हैं, वो कहते हैं कि आपके पास कितने स्ट्रॉन्ग मसल्स है ये शो नहीं करता कि आपके पास कितनी स्ट्रेंथ है, आपके पास कितनी स्ट्रॉन्ग विल पावर है ये शो करता है कि आप कितने स्ट्रांग हो। और वो ये भी कहते हैं कि अगर आप bodybuilding कर रहे हो देन डेफिनेटली आपके पास बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स आने वाले हैं, बट उससे भी ज़्यादा स्ट्रांग विल पावर आपके पास है, पोटेंशियल आपके पास है, आप उसे डेफिनेटली ओवरकम कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज URS kalecinski ने दिया है। और दोस्तों ही जस्ट 23, तो आप समझ सकते हो कि बाहर के कंट्रीज़ में इतने कम एज में भी एथलीट्स कितने मैच्योर होते हैं। तो मुझे लगता है कि इनसे डेफिनेटली सीखना चाहिए, जूनियर सीनियर या फिर सारे लोगों को सीखना चाहिए। दोस्तों अगली reaction देखते हैं Diogo की तरफ से। तो उन्होंने मेंस फिजिक Arnoldclassic में सेकंड पोजीशन ग्रैब करी है and he stands next to the Erin Banks. And guys no comparison with Erin Banks, because मुझे लगता है कि उनके प्रोपोर्शन, उनकी मसल्स की सिमेट्री, उनकी फुलनेस और वो मेंस फिजिक का हर एक क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं। और मुझे लगता है कि उनको उनके पीक पे हराना काफ़ी मुश्किल है एंड फिलहाल अभी टाइम के लिए वो पॉसिबल नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। अगर वो कोई गलती करते हैं, अगर वो ऑफ आते हैं देन डेफिनेटली वो हार जाएंगे, बट वो उसमें भी कंसिस्टेंट है। अगर बात करूँ Diogo की, तो वो तो जीतने के माइंडसेट से आए थे, वो पूरी तरीके से Arnoldclassic जीतने के लिए प्रेप कर रहे थे। तो वो कहते हैं कि जो हमें चाहिए था वो रिजल्ट्स हमें मिला नहीं, बट हम फिर भी कामयाब हो गए इवॉल्व फिजिक शो करने में। वो हमेशा कहते हैं कि मैं ओलंपिया से बेटर आऊँगा आर्नोल्ड में, आर्नोल्ड से बेटर आऊँगा ओलंपिया में, मतलब वो शो बाय शो खुद को इम्प्रूव करना चाहते हैं। और मुझे लगता है कि वो डेफिनेटली इंप्रूव होकर आए थे Arnoldclassic में, बिकॉज Arnoldclassic में वो काफ़ी फुल एंड काफ़ी श्रेडेड लग रहे थे ओलंपिया से। ओलंपिया में भी वो अच्छे लग रहे थे, बट इस टाइम उनकी शोल्डर्स, उनकी चेस्ट, उनकी मसल बैलेंस काफ़ी राउंडेड लग रही थी और काफ़ी थ्री डी लुक वो स्टेज पे शो कर रहे थे। और वो हमेशा कहते हैं कि मेरे लाइफ का एक ऑब्जेक्टिव ही यही है कि अगर मैं bodybuilding करूँ या फिर लाइफ में कोई भी चीज़ करूँ, मैं हमेशा इवॉल्व करता हूँ और जो बंदा इवॉल्व करता है वो कभी ना कभी आगे जाके जीतता है, आगे जाके सक्सेसफुल होता है।
सो गाइस फाइनली आता है मोनालिसा का reaction, मतलब andrew Jack का reaction. और दोस्तों काफ़ी सारे लोग तो प्री जजिंग में ये मान रहे थे कि andrew Jack 2023 का arnoldclassic का टाइटल जीतेंगे, और वो खुद भी ये कहते हैं कि प्री जजिंग में काफ़ी टाइटर था, काफ़ी ऑसम फिजिक हमने शो करी थी, बट वही फाइनल्स में थोड़ा सॉफ्ट लग रहा था और इसीलिए मुझे थर्ड पोजीशन मिली जो कि मैं डिजर्व भी करता था। और दोस्तों यही पे माइंडसेट पता चलता है एक ओलंपियन बॉडी बिल्डर का, बिकॉज उनको पता है कि वो प्री जजिंग में इतने अच्छे थे कि वो टाइटल जीत सकते थे, बट उनको ओवरऑल में थर्ड पोजीशन मिलती है, तो उनके हिसाब से तो उनको सेकंड पोजीशन भी नहीं मिलती। बट फिर भी ये बंदा कितना कॉन्फिडेंट है और कितना पोटेंशियल है कि उनको पता है कि मैं आगे जाके और अच्छा कर सकता हूँ। और उसके बाद वो कहते हैं कि अभी मैं ब्रेक लेना चाहता हूँ बिकॉज लास्ट 366 डेज से मैं कंटिन्यूसली प्रेप कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि इससे उनके माइंड को भी और उनके बॉडी को भी अच्छा ब्रेक मिलेगा, अच्छा टाइम मिलेगा और उसके बाद बॉडी के रिसेप्टर्स अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड करेंगे। और वो कहते हैं कि मैं फिर से फ्रेशर कमबैक करूंगा, एक स्ट्रॉन्गर कमबैक करूंगा और क्लासियर एंड बेटर फिजिक आपको शो करूंगा। तो ये था andrew Jack का reaction. और दोस्तों आपको क्या लगता है उनके प्लेसिंग्स के बारे में कि उनको सेकंड आना चाहिए था या फिर वो थर्ड पे अच्छे हैं? तो मुझे लगता है कि दोस्तों थर्ड एक डिजर्व प्लेसिंग उनके लिए, बिकॉज अभी उनको ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग में इंप्रूवमेंट करनी है। अगर वो ग्लूट्स हैमस्ट्रिंग एंड अगर उनके लोअर लैट्स में और ज़्यादा साइज होती देन वो निक वॉकर को भी हरा सकते थे। अगली reaction आते हैं एरिन बैंक्स की तरफ से। और दोस्तों वो अपने कोच को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी और अपने कोच को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते। वो कहते हैं कि हम दोनों ने जो साथ में चीज़ें अचीव करी है वो कोई भी नहीं कर सकता, और इतने कम टाइम में हमने वो ड्रीम्स पूरे करे जो लोग ओनली सोचते हैं कि उनको करना चाहिए था। और वो उनको थैंक्स कहते हैं कि thank you for believing in me. और वो कहते हैं कि जब मैं आपको मेरा कोच बनने के लिए कन्विंस कर रहा था तब आपने मुझे इग्नोर नहीं किया। और वो ये भी कहते हैं कि ऊपर वाले ने ही हमें साथ में काम करने के लिए डिज़ाइन करा गया। और वो कहते हैं कि लास्ट थ्री इयर्स में हमने पांच मेजर आईबीबी शो जीते हैं और उनके बारे में वो डिटेल में बताते हैं। वो कहते हैं कि न्यूयॉर्क प्रो 2021 उन्होंने ओवरऑल जीता है, Arnold classic 2022 overall, Boston pro 2022 overall, mister Olympia 2022, Arnold classic 2023। और वो कहते हैं कि अभी तो हमने स्टार्ट किया, आगे जाके बहुत सारे शोज जीतना अभी बाकी है। और वो अपने कोच के बारे में एक और चीज़ कहते हैं, वो कहते हैं कि you are NPC and IFBB pro dominant coach, you are the best coach in the world. हालांकि ये चीज़ हर कोई एथलीट अपने कोच के बारे में कहता है जब वो जीतता है, बट दोस्तों सच में उनके जो कोच है कर्ट्स, वो डेफिनेटली बेस्ट कोच है मेंस फिजिक के लिए, बिकॉज उनके पास काफ़ी सारे मेंस फिजिक एथलीट है और सारे टॉप रेटेड एथलीट्स है, सारे टॉप पोजीशंस ग्रैब करते हैं। तो ये था एरिन बैंक्स का reaction. और आपको क्या लगता है एरिन बैंक्स की तरफ से? बिकॉज बहुत सारे लोगों को एरिन बैंक्स अरोगेंट लगते हैं, तो इसलिए ओपन कैटेगरी वाले मतलब मेंस ओपन वाले bodybuilders उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते।
सो फाइनली गाइज अब आता है निक वॉकर का reaction, और ये reaction मेरे लिए और आप सभी bodybuilding फैंस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज 99% लोगों को लगता था कि निक वॉकर जीतेंगे, बट उनका ये सपना सैमसन दोदा ने उनसे छीन लिया है। बट बट उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको मेरे चैनल पे नाइन्टीज़ एंड टू थाउजेंड्स के bodybuilders का डाइट, उनकी ट्रेनिंग प्रोटोकॉल, उनके स्टेरॉइड साइकिल के बारे में नॉलेज मिलेगा, बिकॉज यही मेरा मेन गोल है, बिकॉज इससे मेरा भी नॉलेज बढ़ेगा। तो आपको आई बटन पे वीडियोस मिलेंगे या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी वीडियोस मिलेंगे, आप जाके देख सकते हो। बिकॉज ये अपडेट्स वगैरह बनाना तो मैं खाली कॉम्पिटिशन के पीरियड में ही बनाता हूँ। तो निक वॉकर कहते हैं कि मैंने ओलंपिया से इम्प्रूव्ड पैकेज लाया था, और जो कि डेफिनेटली दोस्तों उन्होंने लाया था, बिकॉज इससे ज़्यादा श्रेडेड फिजिक मैंने उनके पास में नहीं देखी है, बहुत ही ज़्यादा श्रेडेड थे वो स्टेज पे। और वो कहते हैं कि हर एक एरिया में जिसमें हम इंप्रूव करना चाहते थे हम लोगों ने इंप्रूव किया। मैं मेरे पैकेज के साथ 100% हैप्पी हूँ, बिकॉज, uh, मैंने मेरा 100% दिया था। वो कहते हैं कि फिर भी मैं फर्स्ट नंबर का दावेदार नहीं रहा, बट आप सभी लोगों को पता है कि जब मैं हारता हूँ तब मैं ओनली बेटर कमबैक करता हूँ और डेंजरस होकर आता हूँ। एंड डेफिनेटली दोस्तों आप सभी लोगों को निक वॉकर का माइंडसेट पता है, बिकॉज 2021 के ओलंपिया में वो फिफ्थ आए थे, 2022 के ओलंपिया में थर्ड आए थे। तो इस साल हो सकता है कि वो ओलंपिया जीत भी सकते हैं। मुझे नहीं पता कि वो ओलंपिया में वो सैमसन दोदा को हराएंगे या फिर नहीं, बट डेफिनेटली दोस्तों वो अपनी टॉप पोजीशंस ग्रैब डेफिनेटली करेंगे। तो आपका क्या थॉट है इसके ऊपर? और साथ ही साथ मैं निक वॉकर एंड सैमसन दोदा का कंपैरिजन भी ला रहा हूँ, बट मुझे लगता है कि उसके पहले मैं थोड़ा बहुत नॉलेज गेन कर लूँ और सारे पॉइंट्स पे स्टडी कर लूँ, उसके बाद मैं एक अच्छा कंपैरिजन आप लोगों को शो करूँगा। सो गाइज स्टे ट्यून। और किन लोगों को लगता है कि निक वॉकर जीतना चाहिए था, डेफिनेटली कमेंट्स में मुझे बताओ। दोस्तों हम में से बहुत सारे लोग ऑनलाइन वे प्रोटीन ऑर्डर करते हैं, जैसे कि टू के जी का वे हमें फोर थाउजेंड में मिलता है, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड में मिलता है, या फिर ऑफर में थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक भी मिलता है। बट कौन सा प्रोटीन ऐसी एश्योरिटी देता है कि उसमें सारे वो कंटेंट्स मिलेंगे जो कि आपकी फिजिक ग्रो करने में आपको हेल्प करेंगे, आपके ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए आपको हेल्प करेंगे। बट दोस्तों TRANSFORMIUM NUTRITION ला रहा है एक ऐसी pride series just specially for students या फिर ऐसे लोग जो ज़्यादा प्राइस अफोर्ड नहीं कर सकते, बट फिर भी उनको इंटरनेशनल कंटेंट्स चाहिए या फिर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स चाहिए, वो सारे कंटेंट्स इंग्रेडिएंट्स उनको चाहिए जो उनकी बॉडी बनाएंगे, जो उनका ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे। तो वो दोस्तों आपको आएगा टू के जी का whey under four thousand with my discount code. तो इतने कम रेट में हम ला रहे हैं आपके लिए जेन्युइन प्रोडक्ट। तो ये सीरीज जल्दी लॉन्च होने वाली है। So guys stay tune on my channel, इसके बारे में मैं डेफिनेटली बताऊंगा जब लॉन्च हो रही है, ये जस्ट अनाउंसमेंट है। तो कितने लोगों को एक्साइटमेंट है डेफिनेटली मुझे कमेंट्स में बताना, मुझे बताओ। Thank you so much for watching it, see you soon, love you all.